सो हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। Intraday Bulls में फिर से आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए फिर से काफ़ी अच्छे अच्छे स्टॉक्स को लेके आए हैं, जो कि आगे के वीडियो में काफ़ी अच्छे परफॉर्म करके आपको दे सकते हैं। आशा करता हूँ आप सभी प्रॉफिटेबल हो रहे होंगे और आप सभी अच्छे से प्रॉफिट को बुक कर रहे होंगे। और अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल से हेल्प मिलेगी तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो आज के लिए जो पहला स्टॉक हम देखने वाले हैं वो है शोभा लिमिटेड। काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया पे मार्केट आज क्लोज हुआ है। ये वीकली ओपन वाला एरिया है और काफ़ी इंपॉर्टेंट एक रेजिस्टेंस होता है। जो भी ओपनिंग प्राइस होते हैं हायर टाइम फ्रेम में, वीकली हो गया या मंथली हो गया, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट या इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह काम हमेशा करते हैं। तो इस चीज़ पे आपको ध्यान हमेशा देते रहना है। अब देख सकते हैं कि मार्केट ने एक ये हाई और ये हाई को, को बनाने के बाद यहाँ पर हमें डाइवर्जेंस शो किया था और मार्केट वापस से उठना स्टार्ट हो चुका है, यानी कि मोमेंटम पॉजिटिव हो रहा है वापस से और मार्केट सिंपली वीकली ओपन पे क्लोज्ड है। तो आगे चांस है, यानी कि कल भी इसमें मूव आने का काफ़ी ज़्यादा चांस आ सकता है और बस थोड़ा सा वॉल्यूम सपोर्ट चाहिए और जैसे ही ऊपर वाला जो जोन है इसके ऊपर क्लोज हो जाए तो चांस है कि काफ़ी पॉजिटिव मोमेंटम आए और आप सभी एंट्री लेने के बाद काफ़ी अच्छे खासे प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने आपको बताया था जो वेज पैटर्न फॉर्म हो रहा था, सिंपल सा सेम महिंद्रा एंड महिंद्रा में फॉर्म हो रहा था, कोटक महिंद्रा बैंक में भी फॉर्म हो रहा था। ये काफ़ी कम टाइम का था ये कंसोलिडेशन, और कोटक महिंद्रा बैंक और महिंद्रा एंड महिंद्रा बैंक का जो कंसोलिडेशन है वो काफ़ी लंबा था, इसीलिए उसमें मूव काफ़ी ज़्यादा वाइड है और इसमें मूव थोड़ा छोटा था। तो सिंपली मैंने आपको बताया, अगर आपको एंट्री लेनी है, इसके ऊपर क्लोज होता है जो वीकली ओपन है उसका उस पर रिटेस्ट करे तो आप उसमें एंट्री आगे ले सकते हैं। सिंपली आप स्टॉप लॉस लेवल के नीचे आप लगा सकते हैं। काफ़ी सिंपल एनालिसिस था, आशा करता हूँ आप सभी को समझ में आ रहा होगा। मार्केट स्ट्रक्चर की बात करें तो हायर हाई यहाँ पर फॉर्म हो रहा है, मार्केट यहाँ पर क्लोज्ड है, तो मोमेंटम पॉजिटिव है, चांस है कि आगे मूव आ सकता है, तो इसे वॉच लिस्ट में ज़रूर ऐड आप कर सकते हैं। तो जो अगला स्टॉक हम देखने वाले हैं वो है आई एक्स। आज काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया और वीकली ओपन पे सपोर्ट लेते हुए ऊपर गया। जैसा मैंने आपको दिखाया शोभा लिमिटेड में भी वीकली पे ओपन पे क्लोज्ड है और वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस या सपोर्ट होता है। तो आई एक्स में कल चा-, चांस है कल अच्छा मूव आ सकता है, तो इसी भी वॉच लिस्ट में ऐड कर लेना और वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा है। चाहे तो आप कल इसे इंट्राडे में भी कर सकते हैं ट्रेड। अगर आपको लगता है कि मार्केट वीक हो रहा है तो कर दीजिएगा शॉर्ट, नहीं तो आगे आप लॉन्ग इसमें जा सकते हैं। और ये जो जोन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट एक रेजिस्टेंस था, तो कल हो सकता है इस पर एक रिटेस्ट आ जाए। तो काफ़ी सिंपल एनालिसिस था। तो जो अगला स्टॉक आज के लिए जो हम देखने वाले हैं वो है सन फार्मा। तो अगला स्टॉक जो आज के लिए हम देखने वाले हैं वो है सन फार्मा। काफ़ी सिंपल एनालिसिस है। जो मंथली ओपन था, यानी कि सितंबर का, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट एक रेसिंग तरह काम कर रहा था, तो मार्केट वहाँ से फॉल किया। और ये जो जोन था मैंने आपको बताया था वो काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया होगा, क्योंकि कोई भी इस पा इस कैंडल के आसपास कोई इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस था नहीं, तो ये जो जो जोन होने वाला था हमारे लिए वो काफ़ी इंपॉर्टेंट एक एरिया होने वाला था, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस काम कर सकता है। और कल भी चांस है कि अच्छा मूव आ जाए, क्योंकि जो मंथली ओपन होता है वो भी काफ़ी लार्जर टाइम फ्रेम में अच्छा रेजिस्टेंस या सपोर्ट होता है, तो कल चांस है कि अच्छा मूव आ जाए, तो इसे भी वॉचेस में ज़रूर ऐड आप कर सकते हैं। स्टॉक जो है वो है स्टोव क्राफ्ट। कल हो सकता है इसमें थोड़ा इसमें रिट्रेसमेंट आए तो होल्ड कर आपने किया होगा तो ज़रूर प्रॉफिट में होंगे। और अगर आप कल इंट्राडे में करना है ट्रेड तो इसमें आ सकता है थोड़ा फॉल, थोड़ा मोटा टारगेट इसमें आराम से अचीव हो सकता है, तो इस पर भी आप ध्यान अभी दे सकते हैं। और जो अगला स्टॉक हम देखने वाले हैं अच्छा वो है सिटी यूनियन बैंक। काफ़ी सिंपल एनालिसिस है, इसमें हम चलते हैं वीकली टाइम फ्रेम में। ये मंथली ओपन है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एक रेजिस्टेंस तरह काम कर रहा था ये एरिया। और आप देख सकते हैं काफ़ी सारे शॉर्ट्स ट्रैप्ड हुए हैं, तो इसके ऊपर अभी क्लोजिंग मिल चुका है, तो कल हो सकता है वन डे टाइम फ्रेम में इसमें एक छोटा सा रिटेस्ट मिले और आगे चांस है कि अच्छा मूव आ सकता है। सिंपली आपका अगला टारगेट ये लेवल तक आराम से आप रख सकते हैं, लगभग 170 के आसपास का 20 पॉइंट्स तक का मूव आराम से इसमें कल आ सकता है। वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा आया। और अगर आपको लगता है मेरे चैनल से हेल्प मिलेगी तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ओला फाइनेंस में भी काफ़ी अच्छा मूव आया, इसमें भी सेम पैटर्न फॉर्म हो रहा है। ये आप देख सकते हैं जो वीकली ओपनिंग है उस पर मार्केट अभी क्लोज हुआ, उस पर उससे रिजेक्ट होकर मार्केट अभी क्लोज हुआ है। तो चांस है कि जैसे इसमें कंसोलिडेशन होता है इस एरिया में तो चांस है आगे बहुत अच्छा मूव आ सकता है। और हमारा सबसे बेस्ट स्टॉक जो भी है वो महिंद्रा एंड महिंद्रा, और हमारा अगली एंट्री हम हो चुकी है हमारी, और उसके प्रॉफिट में हम अभी, और अगला टारगेट अपना 850 के आसपास का है, और उसके बाद का टारगेट 920-30 के आसपास का है। और अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल से हेल्प मिलेगी तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। कल मैंने आपको बताया था FINOLEX INDUSTRIES के बारे में, मार्केट ने छोटा सा रिट्रेसमेंट देने की कोशिश की, पर यहाँ पर एक विक फॉर्म हुआ है, और तो ये काफ़ी पॉजिटिव साइन नहीं होता है। अगर मान लीजिए कल कैंडल ये एरिया के नीचे कल क्लोज हो जाता है तो चांस है कि मार्केट वापस से नेगेटिव मोमेंटम में जा सकता है, यानी कि सब जिन व्यक्तियों ने पोजीशन अपना बनाया होगा वो सेल करना स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको हमेशा ध्यान आपको देते रहना है। तो अगर आपको लगता है मेरे चैनल से हेल्प मिलेगी तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को दबाइए।